तो स्टूडेंट जैसा कि आप लोग देख पा रहे हैं, ये क्वेश्चन नंबर फोर का सेकंड क्वेश्चन है और इसको हमें factorise करना है। तो factorise में हमसे बोला गया कि two x square plus seven x plus three इसका हमें factorisation करना है। तो पिछले क्वेश्चन में हमने आपको डिटेल में बताया था, लेकिन इसमें मैं डिटेल में नहीं, थोड़ा जल्दी बताने की कोशिश करूंगा। ये ए होता है और ये बी होता है, तो ए को बी से मल्टीप्लाई करेंगे तो टू थ्री जा सिक्स, ए सी का प्रोडक्ट कितना आएगा, सिक्स आएगा। अब अगर हम सेवन के फैक्टर करना चाहें तो सिक्स कैसे हो सकता है? देखो एक तो टू थ्री जा सिक्स हो सकता है, एक तो सिक्स वन जा सिक्स हो सकता है। तो टू प्लस थ्री करेंगे तो फाइव होगा और थ्री माइनस टू करेंगे तो वन होगा। ये सेवन के इक्वल नहीं आ रहा है, बी की वैल्यू कितनी है सेवन, तो सेवन के इक्वल नहीं आ रहा है तो हम इसको नहीं लेंगे। देखो सिक्स माइनस वन करेंगे फाइव, तो ये सेवन के इक्वल नहीं आ रहा है, लेकिन जब सिक्स प्लस वन करेंगे तो सेवन आ रहा है, मतलब हम ये लेंगे और कैसे लेंगे, सिक्स प्लस वन लेंगे, ठीक है। यानी कि ये हमारा हो जाएगा बी वन और ये हमारा हो जाएगा बी टू, और ये प्लस कर देंगे तो बी के इक्वल आ जाएगा, और B one into B two कर देंगे तो ये ए सी के इक्वल आ जाएगा। ए सी की वैल्यू सिक्स है, ठीक है। फिर से समझो, ये ए है और ये सी है और ये बी है। ए की वैल्यू टू, बी की वैल्यू सेवन, सी की वैल्यू थ्री। ए सी का प्रोडक्ट फाइंड करेंगे सिक्स आएगा, सिक्स का फैक्टर होगा सिक्स एंड वन, इसको जब ऐड करेंगे सिक्स प्लस वन सेवन तो बी के इक्वल आ जाएगा, और इसको जब सिक्स इंटू वन करेंगे तो ये ए सी के इक्वल आ जाएगा। दोनों ही कंडीशन फॉलो कर रही है। यहाँ पे फैक्टर होगा सिक्स कामा वन। तो करेंगे क्या, ये वाला चीज सेवन के प्लेस पे रख देंगे, जहां पर बी है वहां पर ये चीज रख देंगे। तो ये हमारा सेवन है, इसके नीचे रखेंगे सिक्स प्लस वन और बाकी ये ऐसे ही राइट कर देंगे, ठीक है। चेंजेज कहाँ होगा, सिर्फ और सिर्फ सेवन के प्लेस पर। देखो two x square plus seven के प्लेस पर six plus one x three, ठीक है, सब कुछ वैसे ही है, केवल सेवन के प्लेस पे सिक्स प्लस वन है। अब आपको क्या करना है, जब भी किसी भी इक्वेशन में तीनों साइन प्लस हो तो प्लस देखने की जरूरत नहीं होती है, साइन देखने की जरूरत नहीं होती, बस आप लिखते जाइए। तो अभी देखो क्या होगा, जब इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हो जाएगा two x square plus six x plus one x plus three. अब देखो वन इंटू एक्स में मल्टीप्लाई करोगे तो एक्स ही मिलेगा, तो वन आपको लिखने की जरूरत नहीं है, लेकिन आप ये ध्यान रखना वन होता है।
फिर अगेन क्या होगा, देखो टू एक्स स्क्वायर, सॉरी अब ये देखो दो दो के पेयर बन रहे हैं, आपको यहाँ से कुछ कॉमन लेना है। तो देखो टू वन जा टू और टू थ्री जा सिक्स, मतलब टू कॉमन हो रहा है। यक्स यहाँ भी है, यक्स यहाँ भी है, तो यक्स भी कॉमन हो रहा है। तो टू वन जा टू यानी कि वन यक्स बचेगा और प्लस टू थ्री जा सिक्स, एक्स बाहर आ गया। अब मैंने आपको बताया देखो ये वन इंटू एक्स है तो वन लिखने की जरूरत नहीं, यानी कितना बच रहा है, एक्स प्लस थ्री बच रहा है। यहाँ पर एक्स प्लस थ्री है, यहाँ पे भी एक्स प्लस थ्री है, तो हमें जब कुछ कॉमन नहीं लेना है तो हम प्लस वन राइट कर देंगे। जब आपको कुछ भी कॉमन नहीं लेना होगा तो आप प्लस वन कॉमन लेंगे, कॉमन लेना ही पड़ता है। तो यहाँ से देखो x plus three x plus three common हो जाएगा, इस टर्म में बचेगा टू एक्स और यहाँ पे बचेगा प्लस वन। तो ये दो फैक्टर हो जाएंगे किसके, two x square plus seven x plus three. तो आप इसको राइट डाउन कर लीजिए। अगला जो फोर का थर्ड पार्ट है वो आपको अगले वीडियोज में मिल जाएगा। तो थैंक यू क्लास।